बिहार में कुल मिलाकर के तीन लाख के आसपास टीचर्स के पोस्ट खाली हैं और ये सैंतीस हजार बहाली करने में सरकार दिखा दी कि ये लोग माने कितना खत्म सरकार है। कि मेरिट आने के बाद अलग अलग सब्जेक्ट का कई सारी सीट्स खाली रह गई हैं, जबकि क्वालिफाई किए हुए ऐसे कई सारे लोग हैं जिनको मेरिट में नहीं रखा गया। तो आपका सीट खाली है, वो क्वालिफाइंग मार्क्स ला चुका है, तो आप उनको बाहर कैसे कर दिए?
पालीगंज विधानसभा से माले के विधायक संदीप सौरभ जी हैं और आज STET अभ्यर्थियों के साथ बातचीत कर रहे हैं। आप तस्वीरों में देख सकते हैं जो STET अभ्यर्थियों के साथ संदीप सौरभ जी बातचीत कर रहे हैं। STET अभ्यर्थी आए थे, लगातार आप पहले भी उन लोगों से बातचीत किया आपने, शिक्षा मंत्री से भी मुलाकात किया था आपने। पिछले छह दिनों से ये लोग सड़कों पे हैं लेकिन इनको न्याय नहीं मिल पा रहा है। क्या बातचीत हुई आज?
देखिए, अभी हम लोग जो बातचीत किए हैं इसमें STET 2019 की बहाली में जो लोग मेरिट में हैं और जो लोग मेरिट में नहीं हैं वो दोनों ही लोग हैं। बिहार में कुल मिलाकर के तीन लाख के आसपास टीचर्स के पोस्ट खाली हैं और ये सैंतीस हजार बहाली करने में सरकार दिखा दी कि ये लोग माने कितना खत्म सरकार है। इस बहाली को भी करने में बीसियों गलतियां इन लोगों ने की है। 12 मार्च को जो रिजल्ट आया, जिसमें सरकार ने घोषणा कर दी कि चौबीस हजार पाँच सौ निन्यानवे लोग जो हैं वो क्वालिफाई किए हैं और सबकी नौकरी पक्की हो गई। अब सवाल है कि अच्छा, उसमें जो दिक्कतें सरकार ने की है कि वहां पे कोई कैटेगरी वाइज और सब्जेक्ट वाइज कोई कट ऑफ नहीं दिया गया कि हमने किन लोगों को लिया है, कुछ बताया नहीं गया, बस कह दिया गया एक संख्या, लोगों ने चेक किया, सब लोग क्वालिफाई मिले, बहुत अधिकांश लोग क्वालिफाई हुए उसमें। चौबीस हजार पाँच सौ निन्यानवे वो संख्या सरकार ने कहा। उसमें महिलाओं को कोई अलग से आरक्षण नहीं दिया गया। महिलाओं के लिए अगर आप क्वालिफाइंग मार्क्स तय करेंगे तो आप पुरुषों के बराबर उसकी संख्या नहीं रख सकते हैं। देश भर में ये कानून है। नीतीश सरकार डुगडुगी बजाते हैं कि हम महिलाओं को आगे बढ़ा रहे हैं, आप कहाँ आगे बढ़ा रहे हैं?
थर्टी थ्री परसेंट
तो नहीं किया गया। उनकी मांग आती रही लेकिन इसको सुना नहीं गया। 21 जून को जो दोबारा से रिजल्ट आया जिसमें एक मेरिट का बात हुआ, अब ये मेरिट का जो संख्या आया ये चौबीस हजार पाँच सौ अंठानवे है। यानी सरकार के आंकड़ों के मुताबिक अगर चलें तो सिर्फ एक आदमी ऐसा होना चाहिए जो क्वालिफाई किया लेकिन मेरिट में नहीं आया, लेकिन यहाँ तो हजारों की संख्या में लोग हैं, तो कैसे ऐसे हुआ? तो ये एक दिक्कत थी मेरिट में। मेरिट में दूसरी दिक्कत क्या है कि मेरिट आने के बाद अलग-अलग सब्जेक्ट का कई सारी सीट्स खाली रह गई हैं, जबकि क्वालिफाई किए हुए ऐसे कई सारे लोग हैं जिनको मेरिट में नहीं रखा गया। तो आपका सीट खाली है, वो क्वालिफाइंग मार्क्स ला चुका है, तो आप उनको बाहर कैसे कर दिए? एक सवाल ये है मेरिट लिस्ट पे। दूसरा सवाल है कि एक ही सब्जेक्ट के एक ही कैटेगरी के दो स्टूडेंट्स का अगर रिजल्ट देखें तो कुछ रिजल्ट ऐसे भी हैं जहां पे कम मार्क्स वाले जो हैं वो मेरिट में हैं, ज़्यादा मार्क्स वाले जो हैं वो बाहर हैं।
ये भी दिक्कत है। कुछ लड़कियों का मेल में रिजल्ट डाल दिया गया है फीमेल होने के बावजूद, जेंडर चेंज कर दिया गया है और उनको बाहर कर दिया गया है, ये भी दिक्कत वहाँ पे है।
जेंडर चेंज कर दिया।
पीएच कैटेगरी को चार प्रतिशत जो बिहार सरकार आरक्षण देती है वो भी उसमें नहीं है। तो ये मेरिट पे सवाल है। यानी 12 तारीख का जो रिजल्ट आया उस पर भी सवाल है, जो 21 जून को रिजल्ट आया उस पर भी दुनिया भर के सवाल है। हम सरकार से ये मांग करना चाहते हैं क्लियर कट, जो हम लोगों ने दोनों पक्ष ने सहमति से हम लोग एक निष्कर्ष पे पहुंचे हैं कि हमारी मांग सरकार से क्या होनी चाहिए। हमने मांग की है कि 12 तारीख का जो रिजल्ट आया है क्वालिफाइंग मार्क्स, सरकार उसको फाइनल रिलीज करे, क्योंकि उसमें गड़बड़ियों की संभावना है। कैटेगरी वाइज और सब्जेक्ट वाइज सरकार उसको दुरुस्त करे। अगर वो चौबीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे से अधिक है तो कौन लोग इसके जिम्मेदार हैं जो इतना बड़ा ब्लंडर किए, उनके ऊपर कार्रवाई की जाए।
कहीं ऐसा तो नहीं पीछे के दरवाजे से किसी को एंट्री
संभव है तो उनके ऊपर कार्रवाई की जाए, इस पर जांच हो। लेकिन आपने एक एक बड़े हिस्से को कह दिया है कि आपकी नौकरी पक्की है, तो अब आप उनको, उनको नौकरी दीजिए। इसीलिए पहले से जो सरकार के पास पहले से जो पारित और पद हैं, स्वीकृत जो पद हैं टीचर्स के जो खाली पड़े हुए हैं, आप इसको अगर वो संख्या चौबीस हज़ार से ज़्यादा है, अगर चौबीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सबको आप ज्वाइनिंग दे दीजिए। अगर उससे ज़्यादा है तब आप उसकी संख्या और पद जोड़ करके बढ़ा दीजिए और सबको ज्वाइनिंग दीजिए। अव्वल दर्जे पे तो हमारा मांग ये है। अगर सरकार ये नहीं करती है तब हम ये सरकार से चाहेंगे कि आप पहले वाला जो लिस्ट है उसको फाइनल रिलीज कीजिए, कैटेगरी वाइज सब्जेक्ट वाइज दुरुस्त कीजिए। जो मेरिट में तमाम तरह के सवाल उठ रहे हैं उस पर एक बार जांच हो और फिर से नया फ्रेश मेरिट लिस्ट बनाइए और सबको ज्वाइनिंग दीजिए। हम कहीं से भी नियोजन के पक्ष में नहीं है। बिहार में टीचर बहाली के लिए तैयार करने वाला, तैयारी करने वाला कोई एक सिंगल छात्र आपको नहीं मिलेगा जो चाहता हो कि नियोजन हो। सब लोग चाहते हैं कि नियुक्ति ज्वाइनिंग हो सीधे। हमें ज्वाइनिंग करवाइए, हमको, हमसे जो एग्जाम लेना है लीजिए, हमसे जितना मेहनत कराना है करवा लीजिए, लेकिन हमको ज्वाइनिंग दीजिए। तो इसीलिए हमारी मांग है कि हर स्तर पे इस परीक्षा के लिए जो भी लोग शामिल हुए हैं उनको ज्वाइनिंग हो, क्योंकि आपका विज्ञप्ति भी यही कह रहा है। सिर्फ शिक्षा मंत्री ने गलती नहीं की होगी, आपका जो आईएएस अधिकारी है, जो शिक्षा विभाग को चलाने वाले लोग हैं, वो लोग कई एक बार बैठ करके ये बोले हैं प्रेस के सामने कि ये जो इम्तहान हम ले रहे हैं STET 2019 का, ये पहले के एग्जाम से अलग इस मायने में है कि ये क्वालिफाइंग मार्क्स नहीं है, ये क्वालिफाइंग एग्जाम नहीं है, कंपटीशन का एग्जाम है। उस लिहाज से लोगों ने तैयारी की है। अब जो लोग क्वालिफाई कर दिए उनको सबको आप ज्वाइनिंग दीजिए। तो इसीलिए सरकार को इतने बड़े पैमाने पर जिसने गलती की है, हमें लगता है कि सीट को बढ़ा करके इन तमाम गलतियों को दुरुस्त किया जा सकता है अभी से भी, है ना। सबको रोज़गार मिल सकता है। और चूंकि पूरा बिहार दो, दो साल से, करीब दो साल से लॉकडाउन झेल रहा है, देसी झेल रहा है, और हम चाहते हैं कि बिहार के जब स्कूल खुलें तो वहाँ पे टीचर हो, खाली बिना बगैर टीचर के स्कूल ना चले। बच्चों का काफ़ी नुकसान पहले से ही हो चुका है, तो सबका नियुक्ति हो, ये हम लोग चाहते हैं, यही हमारी मांग है। और इसको लेकर के आने वाले समय में एक साझा हम लोग एक डिमांड कुछ ड्राफ्ट करें, और जो छात्रों के बीच में एक तनाव बना हुआ है, सरकार की गलती है और मेरिट और नॉन मेरिट आपस में उलझे हुए हैं, हम चाहते हैं कि वो एकजुट होकर के सरकार का कॉलर पकड़े और उनसे अपनी बात मनवाएं।
लेकिन संदीप जी, बिहार की शिक्षा व्यवस्था पर पहले भी कई सवाल उठते रहे हैं। आप युवा विधायक हैं, युवाओं को दर्द को समझते हैं, आपने शिक्षा मंत्री से मुलाकात कर ली, उस दिन क्या बातचीत हुई थी? लेकिन शिक्षा मंत्री जी बोल रहे हैं सब जो भी क्वालिफाई हुए सबको नौकरी मिलेगी।
शिक्षा मंत्री वही तो ये हमने कहा कि जो भी क्वालिफाई हुई, क्वालिफाई मार्क्स लाए हैं, क्या सबको आप सबको ज्वाइनिंग दे रहे हैं ना? तो हाँ हाँ एकदम सबका, सबके लिए रास्ता खुला हुआ है, ये गोल गोल बात होती रही। लेकिन जब उन्होंने नियोजन कहा शब्द कि नियोजन कराएंगे, तो हमने कहा कि नहीं, ज्वाइनिंग की बात है, नियुक्ति की बात है, तब वो पलट गए। यानी सरकार जो है खुद अपने ही विज्ञप्ति पे उनको भरोसा नहीं है, खुद सोच करके उसका जो विभाग विज्ञप्ति जारी करता है वो तो एक व्यक्ति का मूड से नहीं हो रहा है कि हमने जाकर के सुबह लिखा एक नोटिस और लगा दिया। पूरा विभाग बैठ करके जो उसका उच्च स्तरीय जो उसका दल है वो सब बैठ करके लोग सोचते होंगे। तो असल में सरकार बिहार के जो भी शिक्षा से संबंधित सवाल हैं उसको लेकर के सरकार कतई गंभीर नहीं है, है ना। बिहार में लोग जो हैं कमाने के लिए बाहर जाते हैं, लेकिन लोग, आप वो आंकड़ा देखिए ना कि बिहार में कितने बच्चे हैं जो पढ़ने के लिए भी बाहर उनको जाना पड़ रहा है, क्योंकि बिहार की शिक्षा व्यवस्था खत्म है। कौन सा ऐसा दूसरे राज्य के लोग बिहार में आके पढ़ते होंगे बताइए? कहीं कोई नहीं आता है, सब यहाँ से लोग बाहर जा रहे हैं पढ़ने के लिए। तो पलायन तो यहाँ शिक्षा के नाम पे भी काफ़ी है, रोजगार के साथ साथ शिक्षा का भी पलायन है। हम यही चाहते हैं कि इस बहाली को ठीक तरीके से सरकार करवाए, जिन लोगों की लापरवाही से ये पूरा कियोस हुआ वो ख़त्म हो, और जो स्टेट के मेरिट और नॉन मेरिट वाले स्टूडेंट्स हैं ये इकट्ठा होकर के अपनी लड़ाई को मजबूत करें और सरकार को घेरें।
नहीं, अपनी लड़ाई दोनों कैसे आपस में सुलझा लेंगे? आपस में सुलझेगा थोड़ी ना ये दोनों।
आपस में नहीं सुलझाना है इन दोनों का।
हम्म।
मैं तो बताया ना कि हम लोग का डिमांड क्या है, साझा डिमांड है। 12 मार्च और 21 जून के रिजल्ट का प्रॉपर जांच हो, ठीक, ये सब लोग चाहते हैं कि हो।
जांच।
जो मेरिट लिस्ट में वो चाहते हैं कि मेरिट लिस्ट का आप जांच करा लीजिए, लेकिन जो बच्चे मेरिट लिस्ट में जेन्युइनली पहुंचे हुए हैं उनको आप विक्टिमाइज नहीं कर सकते, उनको आप, उनके साथ आप ये नहीं कर सकते हैं, धोखे धोखेधारी नहीं कर सकते हैं, उनको टॉर्चर नहीं कर सकते हैं।
तो क्या ये समझा जाए जो संदीप सौरव जो है इन युवाओं के साथ जो है वो अंतिम दम तक साथ में
निश्चित तौर से हम सिर्फ इसलिए नहीं कि हम युवा हैं इसलिए युवा के साथ रहेंगे, युवा तो कई लोग हैं। शिक्षा के महत्व को, रोजगार के संकट को हम जानते हैं और इसी तरह के परिवार से हम भी आते हैं, है ना। बचपन में फौज में दौड़ रहे थे, फौज के लिए दौड़ते थे बहुत ज़्यादा, तभी लंबाई उम्बाई बढ़ाए।
ध्यान होता फौज में भी।
लेकिन फौज में हम गाली गलौज इतना ज़्यादा दानापुर में एक बार हो गया कि हम छोड़ दिए कि हमको नहीं अब हम पढ़ाई करेंगे। तो हम लोग ऐसे ही परिवार से हैं, दर्द समझ रहे हैं लोगों का।
ठीक है, ठीक है। ये हमारे साथ थे संदीप सौरभ जी, पालीगंज विधानसभा से माले के विधायक हैं। STET अभ्यर्थियों अभ्यर्थी जो है वो पिछले छः दिनों से सड़कों पे हैं और अपने न्याय को लेकर सरकार से गुहार लगा रहे हैं, लेकिन उनको न्याय तो नहीं मिल पा रहा है। इसी क्रम में जो है संदीप सौरभ ने इन अभ्यर्थियों से बातचीत किया और इन्होंने आश्वासन दिया है जो इनको न्याय जरूर मिलेगा। अब देखना ये होगा कि STET अभ्यर्थियों का मुद्दा जो है वो कब तक सुलझा लेती है सरकार। फिलहाल बने रहिए हमारे साथ। मेरा नाम वरुण झा है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।